तो मैंने पहले से कुछ चीज़ें बेस तौर पर करके रखी है रेडी, ताकि हम फोकस करें एग्जाम्पल पर। जो डेटा हमने इंपोर्ट किया है वो एक्सेल में कुछ इस तरीके से है, आपको भी इसको इंपोर्ट करना है, फाइल आपको मिल जाएगी। इंपोर्ट करने के बाद टेबल को मैंने रीनेम किया सेल्स ट्रांस नेम से, फिर एक बेस मेजर बनाया सम फॉर्मूला का इस्तेमाल करती हुई, sum of sales trans sale amount. फिर उसके बाद कैलेंडर ऑटो फंक्शन का इस्तेमाल करके कैलेंडर बनाया और मॉडल में हमने दोनों को रिलेट किया डेट और ऑर्डर डेट कॉलम के बेसिस पर। अब आ जाते हैं हम एग्जाम्पल। तो हमें कुछ इस तरीके का विजुअल बनाना है। वैसे तो विजुअल बहुत सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड है, मेन जो है इसके अंदर वो है कैलकुलेशन। तो यहाँ पर एक कैटेगरी कॉलम है जिसमें तीन कैटेगरीज है, कंपोनेंट्स, बाइक्स और क्लॉथिंग। तो जो लाइट ब्लू वाला बार दिख रहा है ये पिछले एक साल का टोटल सेल्स है। जो डार्क ब्लू दिख रहा है आपको ये वाला, ये पिछले दो साल का सेल्स है, लेकिन ये क्यूमुलेटिव सेल्स नहीं है। तो ये पिछले एक साल का सेल्स तो समझ में आया, जैसे आज है बारह अक्टूबर, तो ये तेरह अक्टूबर 2023 से लेके बारह अक्टूबर 2024 का डेटा है। और जो बीच वाला बार है ये जो है ये 2022 अक्टूबर से लेके 2023 अक्टूबर होना चाहिए, ना कि करंट डेट तक। और उसी तरीके से ऑरेंज वाला बार होना चाहिए 2021 अक्टूबर से 2022। तो इंडिविजुअल ऐसे ईयर्स हमें बनाने हैं, तो ये चैलेंज है इसका। अब सबसे पहले हम एक टेबल विजुअल लेते हैं, क्योंकि पहले हमें कुछ कैलकुलेशंस देखना है और एंड मोमेंट में हम विजुअल को चेंज कर देंगे। तो अहम चीज क्या है यहाँ पर, विजुअल एंड प्रोडक्ट है, कैलकुलेशंस हमेशा मेन ही रहते हैं या ज्यादा वेटेज लेते हैं क्योंकि वो लॉजिक है। तो अब सबसे बड़ा रोड ब्लॉक ये है कि कैसे हम डिफाइन करें स्टार्ट डेट और एंड डेट, और हमें तीन अलग मेजर्स बनाने पड़ेंगे। एक मेजर से ये काम नहीं होगा क्योंकि हर एक का जो रेंज है डेट का, स्टार्ट डेट और एंड डेट अलग है। अब इसके चलते भी क्या है, क्योंकि डैक्स के अंदर बहुत सारे डैक्स फंक्शन है, कई अलग-अलग तरीके हैं। मैं आपको बड़ा सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका इसमें सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम करेंगे एक पहले ईयर का मेजर जो प्रीवियस वन ईयर का सेल लेगा। तो कैसे करेंगे हम, यहाँ पर इंडिविजुअल हमें वैल्यू लेनी है, ठीक है। कोई डेट का फील्ड हमें मेजर, डेट का फील्ड हमें विजुअल पे नहीं रखना है। ये एक बहुत अहम बात है समझने की। क्यों? क्योंकि डेट का फील्ड जब हम रखते हैं तो हम डेट ऐड वगैरह इस्तेमाल करते हैं जिसमें करंट रो का कॉन्टेक्स्ट डिफाइन हो जाता है रो कॉन्टेक्स्ट के जरिए। यहाँ पर हमें इंडिविजुअल वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको इस तरीके से बनाएँगे। अभी जो मैं बताऊँगा। दूसरा चीज़ ये है कि एक नई चीज़ और कंसेप्ट हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं यहाँ पर, जिसका नाम है वेरिएबल्स। वेरिएबल्स ऐसा नहीं कि पावर बीआई में ही है। वेरिएबल्स हमेशा आप देखेंगे अगर प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड से हो तो प्रोग्रामिंग में ही वेरिएबल्स पहले आए, फिर कई सारे टूल्स में टेक्नोलॉजीज में और पावर बीआई में भी है हमारे पास। ऐसा नहीं कि अभी रिलीज हुआ है ये, ये फीचर काफ़ी वक्त पहले रिलीज हुआ, लेकिन अभी एक मुझे लगता है कि बहुत ही सही एग्जाम्पल है यहाँ पर वेरिएबल्स को इंट्रोड्यूस करने का। तो वेरिएबल्स करता क्या है? वेरिएबल्स आपके कोड को ब्रेक डाउन करता है स्मॉलर और मैनेजेबल और अंडरस्टैंडेबल पार्ट्स में, जिसको आप बड़े आसानी से मैनेज कर सकते हो। पर यही मैं डेमोन्स्ट्रेट करना चाह रहा हूँ, क्योंकि अगर हम चाहें तो हमारा मेजर एक लाइन में भी लिख सकते हैं, पर वो बड़ा कॉम्प्लेक्स होगा। तो ये बड़ा बेहतरीन एग्जाम्पल है वेरिएबल्स को सीखने का। और इसके चलते क्या है, आप इससे पहले जो एग्जाम्पल्स हमने कॉम्प्लेक्स किए हैं वहाँ पर भी आप इसको स्कोप में लाइए और वेरिएबल्स के चलते उसको एनहांस कीजिए या सिंप्लीफाई कीजिए, और आगे आने वाले एग्जाम्पल्स में भी जहाँ भी मौका मिलेगा हम करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। अब ऑल्ट टैब करके आप क्या कर सकते हैं, मल्टीपल लाइंस में मेजर का सिंटैक्स ब्रेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर वेरिएबल को कैसे डिफाइन करेंगे आप, तीन चीजें होती हैं। सबसे पहले है वेर नाम का कीवर्ड, इसका मतलब वेरिएबल। फिर उसके बाद में एक आपको वेरिएबल का नाम चूज करना है, जैसे मान लो मैंने करंट डेट लिया। अब एक से ज्यादा भी वेरिएबल्स एक मेजर में हो सकते हैं, लेकिन उनका स्कोप सिर्फ वेरिएबल का स्कोप जो मेजर में आप लिख रहे हो उसी तक सीमित होता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। और तीसरा चीज है कि आपको इसके अंदर क्या वैल्यू सेव करनी है। जैसे मुझे सेव करनी है मान लो टुडे, ठीक है। फिर ऑल्ट एंटर किया और हमें और एक वेरिएबल चाहिए, जैसे मान लो स्टार्ट डेट। तो स्टार्ट डेट क्या रहेगी, एक साल पीछे जाएँगे आप। अब डेट ऐड भी है और बहुत सारे फंक्शंस है, लेकिन डेट ऐड क्या करता है कि रेंज ऑफ वैल्यूज देता है। मुझे रेंज ऑफ वैल्यूज नहीं चाहिए, मुझे एक ही वैल्यू चाहिए। तो पिछले साल में जाने के लिए बड़ा आसान है कि हम ई डेट करें। तो स्टार्ट डेट जो रहेगा हमारा वो करंट डेट रहेगा, और इसको हम चेंज करके इसको हम एंड डेट ये नाम देते हैं, और एंड डेट लेंगे हम यहाँ पर कॉमा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व नहीं माइनस ट्वेल्व क्योंकि पीछे जाना, और एंड में ऑल्ट एंटर करेंगे रिटर्न एंड डेट। तो एक वेरिएबल का आउटपुट जब आपको मेजर में पुश करना है तो आपको रिटर्न करना है, बस। ये अगर आप देखोगे तो मैं इसको ड्रैग कर लेता हूँ यहाँ पर और थोड़ा सा वैल्यू चेंज कर देते हैं।
ठीक है, तो आज एंड डेट जो है वो ये है। स्टार्ट डेट अगर आप देखते हो, बस मैं टेबल विजुअल इसी इसीलिए मैंने लिया है ताकि आपको ये चेंज समझ में आए। तो स्टार्ट डेट 12 अक्टूबर 2023, बस हमें इसमें प्लस वन करना है क्योंकि 13 अक्टूबर से शुरू करना है। ये प्लस माइनस का logic business to business change हो सकता है। बस 13 से 12 इस तरीके से पूरा एक साल कंप्लीट होगा। अब एक बार ये हो जाता है तो हम फाइनली यहाँ पर इसको हटाएँगे क्योंकि ये नहीं चाहिए मुझे, सेल्स चाहिए। तो कैलकुलेट टोटल सेल्स बड़ा सिंपल है। अब स्टार्ट डेट और एंड डेट को लेकर एक डेट रेंज रिटर्न करने वाला फॉर्मूला कौन सा है, डेट्स बिटवीन। तो डेट यहाँ पर आ गया स्टार्ट डेट, यहाँ पर आ गया एंड डेट, दोनों ब्रैकेट्स बंद, और इसको हम नाम देंगे प्रीवियस वन ईयर, ठीक है। तो ये आ गया प्रीवियस वन ईयर का सेल्स। इसी को मैं कॉपी कर लेता हूं, न्यू मेजर, और इसको हम प्रीवियस टू इयर्स करेंगे। तो प्रीवियस टू इयर्स में थोड़ा सा चेंज रहेगा। प्रीवियस टू इयर्स में क्या रहेगा, हमें करंट डेट से पीछे दो साल तो जाना जरूर है, लेकिन एंड डेट हमारी करंट डेट नहीं रहेगी, हमारी स्टार्ट डेट जो रहेगी दो साल पीछे रहेगी, लेकिन एंड डेट पीछे एक साल रहेगी। तो हमें यहाँ पर सिंप्लीफाई करना है कुछ इस तरीके से। वैसे तो करंट डेट फिर भी हमें जरूरत होगी ही इसकी, तो एक और एक वेरिएबल मैं इंट्रोड्यूस करता हूँ, मैं बताता हूँ क्यों। Current date is equal to today, ठीक है। तो थोड़ी देर के लिए मैं इसको कट कर लेता हूँ। जो एंड डेट रहेगी, एंड डेट जो रहेगी वो ये रहेगी एक साल पीछे, ई डेट करंट डेट से एक साल पीछे, और हम एंड डेट को यहाँ पर रिटर्न करके चेक करते हैं तो आपको लॉजिक समझ में आएगा। देखो यही अहम है इस एग्जाम्पल का, पूरा का पूरा जो है ये यही अहम चीज है। तो 12 अक्टूबर को एंड हो जाएगा 2023। स्टार्ट डेट में क्या करना है आपको, बस इसको दो साल पीछे पुश कर देना है। तो यहाँ पर स्टार्ट डेट तो ये आना चाहिए, देखिए यहाँ पर, लेकिन एक चेंज क्या करना है, ये करंट डेट होना चाहिए ना कि एंड डेट, क्योंकि एंड डेट से भी पीछे जा रहा है एक साल और। तो 13 अक्टूबर 2022 और ये 23 था। बस ये होने के बाद हमारा जो डैक्स है फाइनल ये आ गया रेडी। कॉपी करेंगे।
थ्री इयर्स बस पैरामीटर्स चेंज करने हैं आपको 24 और इसको 36 ठीक है, आगे। तो हमारा काम लगभग हो गया, बस विजुअल चेंज करना है। तो देखिए कितना सिंप्लीफाइड यहाँ पर नजर आ रहा है और मैनेजेबल भी है और समझने भी आसान है किसी के लिए। सिंपल लॉजिक हमने डिफाइन किया। अब सबसे पहले कि हम विजुअल में चेंज करें, हम इन नंबर्स को वेरीफाई भी करना चाहेंगे। तो प्रीवियस वन ईयर हम एक्सेल में जाते हैं, फिल्टर बिटवीन, और बिटवीन का मतलब होता है इज आफ्टर और इक्वल एंड is before और इक्वल। एंड डेट में करंट डेट रहेगा और स्टार्ट डेट में तेरह अक्टूबर 2023 एंटर किया। ये नंबर देखिए यहाँ पर five nine three eight zero three seven, five nine three eight zero three seven और राउंड ऑफ होगा उसको। फिर वापस से डेट फिल्टर्स पे बिटवीन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर बस आपको इसको 22 करना है और इसको 23, तो टोटल है five nine seven zero four two zero, five nine seven zero four two zero. और लास्ट वाला इक्कीस, five nine five seven nine five three nine seven, five seven nine five three seven. बढ़िया, तो ये टैली हो गया इस तरीके से। अगर ये क्यूमुलेटिव होता तो डायरेक्टली हो जाता, लेकिन यहाँ पर क्या है ना, स्लाइस किया है कि पिछला एक साल, उसके पिछला एक साल, फिर उसके पिछला एक साल। बस अभी हम इसको चेंज करके क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट कर लेंगे और कैटेगरी को एक्स एक्सिस में लाएंगे। थोड़ा सा इनलार्ज कीजिए और डेटा लेबल्स को ऑन, थोड़ा इसको हम वैल्यू को बोल्ड कर देंगे। तो इस तरीके से क्या है, और एक कमाल की चीज़ है, ऐसे कई सारे सिनारियोज हम करना चाहेंगे आज, और मेरे पास तो ऐसे काफ़ी सारे सिनारियो है दर्जनों के नंबर्स में, क्योंकि हमने ऐसे कई सारे सिनारियोज प्रैक्टिकली कई सारे प्रोजेक्ट्स में किए और मुझे खुशी होगी उन सारे चीज़ों को हमारे सेक्शन में पावर बीआई के कवर करने। तो यही था इस वीडियो में, मिलते हैं अगले वीडियो में।